पाठ्यक्रम कैसा होता है। रीट का एग्जाम 11 फरवरी 2018 को होने जा रहा है। राजस्थान में बहुत बड़ी परीक्षा होती है ये, और राजस्थान की सबसे फेमस जो टीचर में माना जाता है वो रीट का एग्ज़ाम आता है। और रीट का एग्ज़ाम अर्थात शिक्षा पात्रता परीक्षा, उसके आज हम सिलेबस के बारे में बात करेंगे। प्रश्न पत्र सेकंड जो सिक्स टू एट के इस विद्यार्थी देने जा रहे हैं, ये उसके बारे में आज हम बात करेंगे। सबसे पहला पार्ट आता है child development एवं शिक्षा शास्त्र, बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र, child development और एजुकेशन के 30 क्वेश्चन आते हैं और उसमें उसका शिक्षा शास्त्र के अंदर से कौन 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 सा टॉपिक होते हैं, आज हम उसके बारे में बात करेंगे। अर्थात सबसे पहला child development, इसमें वृद्धि एवं विकास की संकल्पना जो होती है, जितने भी राइटर होते हैं उनकी थिंकिंग्स और विकास, यानी जो भी बच्चे का डेवलपमेंट होता है उसके आयाम एवं उन, उनके सिद्धांत या अर्थात उनकी थ्योरी, विकास को प्रभावित करने वाले तत्व, अर्थात जो child development को फैक्टर जो होते हैं उनके बारे में उसमें से क्वेश्चन आएंगे। विशेष रूप से परिवार एवं विद्यालय के संदर्भ के बारे में, उनका अधिगम और उनका संबंध, बच्चे का पहला परिवार उसका घर होता है तो उसके बारे में उसमें से भी क्वेश्चन आएंगे। और वंशानुक्रम एवं वातावरण की भूमिका, अर्थात बच्चे की हेरिडिटरी एवं एनवायरनमेंट से भी क्वेश्चन आते हैं। सबसे पहला अधिगम का अर्थ, संकल्पना, इसकी प्रक्रियाएं, अधिगम को प्रभावित करने वाले तत्व और अधिगम की थ्योरी। ये अधिगम की थ्योरी के बहुत क्वेश्चन आते हैं दोस्तों। व्यवहारवाद, गेस्टाल्टवाद, बंडूरा और पियाजे की थ्योरी, अर्थात इसमें व्यवहारवाद, गेस्टाल्टवाद, बंडूरा और पियाजे की जो थ्योरी होती है, ये अधिगम से संबंधित सारे क्वेश्चन आते हैं। बालक किस प्रकार चिंतन एवं अधिगम करते हैं, ज्ञान संरचनावाद, उपागम, अनुभविक अधिगम, संकल्पना, अभिप्रेरणा, अधिगम एवं अभिप्रेरित। ये अभिप्रेत यानी अभिप्रेरित है। और मोटिवेशन से क्वेश्चन आते हैं, जो बच्चे को हम जो child development, जो child development में बच्चे का जो मोटिवेशन करते हैं उसके भी उस, उसमें से भी क्वेश्चन आते हैं। व्यक्तिगत विभिन्नताएं, अर्थ एवं प्रकार, व्यक्तिगत विभिन्नताओं को प्रभावित करने वाले तत्व, जाति, लिंग, भाषा, समुदाय, जाति और धर्म पर आधारित व्यक्तिगत विभिन्नताएं, व्यक्तिगत व्यक्तित्व, संकल्पना, प्रकार एवं व्यक्तित्व को प्रभावित करने वाले तत्व, इसका मापन, बुद्धि, संकल्पना, सिद्धांत एवं इसका मापन, बहुआयामी बुद्धि एवं इसके अभिप्रेरित। इनसे क्वेश्चन बहुत ज्यादा आते हैं। विविध अधिगमकर्ताओं की जो समझ होती है, पिछड़े हुए जो बच्चे होते हैं, मानसिक रूप से जो पिछड़े होते हैं, प्रतिभाशाली, अर्थात गॉड गिफ्टेड चाइल्ड जो बच्चे होते हैं, नॉर्मल बच्चे होते हैं, जो सामान्य बच्चे आते हैं, सृजनशील, वंचित, अलावामिन, वे किसके अकॉर्डिंग होते हैं, किस क्यों होते हैं, इसमें से भी क्वेश्चन बनता है दोस्तों। समायोजन की जो संकल्पना होती है एवं तरीके, समायोजन एवं में अध्यापक की भूमिका, हम एक शिक्षक बच्चे को किस प्रकार से करता है, उसका कैसे समायोजन करता है, उसमें से क्वेश्चन आते हैं। शिक्षण अधिगम की प्रक्रियाएं, राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा 2005 के संदर्भ में शिक्षण अधिगम की व्यूहरचनाएं एवं विधियां, जो टीचिंग की जो रूल्स हैं वे भी आते हैं। आकलन, मापन एवं मूल्यांकन का अर्थ एवं उद्देश्य, समग्र एवं सतत मूल्यांकन, उपलब्धि परीक्षण का निर्माण, क्रियात्मक अनुसंधान, शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009, अध्यापकों की भूमिका एवं दायित्व। अर्थात जो भी बच्चा कैसे करता है, समाज में कैसे रहता है, परिवार में कैसे रहता है, स्कूल में कैसे रहता है, सबसे बच्चे के लिए सबसे पहली जो पाठशाला है वो उसका घर होता है, उसका परिवार होता है। और बच्चा शिक्षक के जो संपर्क में आता है, बच्चा शिक्षक के साथ समायोजन जो होता है, उसकी जो भूमिका होती है, इसमें से क्वेश्चन बहुत ज़्यादा बनते हैं दोस्तों। दोस्तों बस सिर्फ इतना ही कहना चाहूँगा कि इसमें से सभी क्वेश्चन आएंगे। बेस्ट ऑफ लक दोस्तों। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ पहले सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इस बार मैं मनोविज्ञान के 10 वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेके आने वाला हूं, जो इस बार पेपर में जरूर ही आएंगे। और बेल आइकन को जरूर दबाएं, जरूर लाइक करें। थैंक यू वेरी मच दोस्तों।